मैं हूं हुसैन अफसर। आइए कुछ देर महाराष्ट्र की सियासत की बातें करें। महाराष्ट्र इलेक्शन एमवीए में सीट शेयरिंग फार्मूला तकरीबन तय पा गया। इन 28 सीटों पर मसला है। कांग्रेस को बड़े भाई के किरदार में देखा जा सकता है। महाविकास अघाड़ी में कांग्रेस, एनसीपी, sharad pawar और shiv sena उद्धव धड़ा शामिल है। दोनों जमातों ने ज्यादातर सीटों पर सीटों की तकसीम के मुआहदे को हतमी शक्ल दे दी है, लेकिन कम अज कम 20-30 सीटें ऐसी हैं जिन पर मामला अटका हुआ है और हर बड़ी पार्टी इस पर अपना दावा कर रही है। महाराष्ट्र असेंबली इंतखाबात के लिए वोटिंग में सिर्फ एक महीना बाकी है और हुक्मरां महायुति और अपोजिशन महाविकास अघाड़ी के इत्तेहादियों के दरमियान सीटों की तकसीम को लेकर शदीद बहसें जारी हैं। महायुति में बीजेपी, shiv sena शिंदे और एनसी अजीत पवार शामिल हैं, जबकि महाविकास अघाड़ी में कांग्रेस, एनसी sharad pawar और shiv sena उद्धव ग्रुप शामिल है। दोनों जमातों ने ज्यादातर सीटों पर सीटों की तकसीम के मुआहदे को हतमी शक्ल दे दी है, लेकिन कम अज कम 20-30 सीटें ऐसी हैं जिन पर मामला अटका हुआ है और हर बड़ी पार्टी इस पर अपना दावा कर रही है। महाराष्ट्र की सियासत में इस वक्त कई अहम वाकयात रूनुमा हो रहे हैं। हाल ही में महाराष्ट्र असेंबली इंतखाबात के ऐलान के बाद दो अहम इत्तेहादों महायुति और एमवीए के दरमियान सीटों की तकसीम पे एमवीए इत्तेहाद में सीटों की तकसीम पर इख्तिलाफात हैं, ख़ास तौर पर विदर्भे, मुंबई और मराठवाड़ा के इलाकों में। shiv sena यूबीटी या विदर्भे में ज्यादा सीटों का मुतालबा कर रही है, लेकिन कांग्रेस इससे इत्तेफाक नहीं कर रही है। इसके अलावा समाजवादी पार्टी के सरबराह अखिलेश यादव ने एमवीए से 12 सीटों का मुतालबा किया है, जो एक और मसला बन गया है। इन वाकयात से पता चलता है कि इस वक्त महाराष्ट्र की सियासत में कई चैलेंजेस और इख्तिलाफात हैं जो आने वाले इंतखाबात में अहम किरदार अदा कर सकते हैं। दूसरी जानिब raj Thackeray के कजिन महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना एमएनएस के सरबराह raj Thackeray ने वाज़े तौर पर कहा कि एमएनएस महाराष्ट्र असेंबली इंतखाबात में बगैर किसी इत्तेहाद के तन्हा लड़ेगी। एमएनएस ने 2024 के लोकसभा इंतखाबात में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की उम्मीदवारी की हिमायत की थी और रियासतों में बीजेपी की क़यादत वाले अजीम इत्तेहाद के उम्मीदवारों के लिए मुहिम चलाई थी। raj Thackeray ने कहा कि एमएनएस असेंबली इंतखाबात आज़ादाना तौर पर लड़ेगी। उन्होंने इसरार किया कि वो किसी भी दूसरी पार्टी से ज्यादा नशिस्तों पर इलेक्शन लड़ेंगे। अपनी फसाहत के लिए मशहूर raj Thackeray ने कहा, हम पूरे जोशो खरोश के साथ इलेक्शन लड़ेंगे। इंतखाबात के बाद एमएनएस हुकूमत में होगी।
एम एन एस तमाम सियासी जमातों के दरमियान ज़्यादा से ज़्यादा सीटों पर इलेक्शन लड़ेगी। वंचित बहुजन अघाड़ी का वी बी ए के सदर prakash ambedkar ने sharad pawar पर बड़ा इल्ज़ाम लगाया है। उन्होंने sharad pawar पर under world डॉन Dawood Ibrahim से मुलाकात का इल्ज़ाम लगाया है। prakash ambedkar ने जुमा को कहा कि उन्होंने Dawood Ibrahim से इस वक्त मुलाकात की थी जब sharad pawar वजीर आला थे। prakash ambedkar ने कहा कि वो इल्ज़ामात नहीं लगा रहे हैं बल्कि कुछ हकायक सामने रख रहे हैं। ونچیت بہوجن اگھاڑی के सरबराह prakash ambedkar ने जुमा को कहा कि मैंने कोई इल्ज़ाम नहीं लगाया है बल्कि सिर्फ कुछ हकायक सामने रखे हैं। उन्होंने कहा कि sharad pawar 1988-1991 के दरमियान वजीर आला थे। इस दौरान sharad pawar लंदन गए और फिर मीटिंग के लिए कैलिफोर्निया गए। पवार वापस लंदन आए और फिर दुबई चले गए। अंबेडकर ने कहा कि sharad pawar ने दुबई में Dawood Ibrahim से मुलाकात की थी। अंबेडकर ने पूछा कि क्या मरकजी हुकूमत ने इस मीटिंग को मंजूरी दी थी।